हेलो बच्चों, लास्ट वीडियो में हमने सर्वनाम के बारे में जाना, सर्वनाम क्या है, सर्वनाम के कितने भेद है और उसका एक भेद पुरुषवाचक सर्वनाम वो भी हमने पढ़ा। सेकंड हमारा भेद है निश्चयवाचक सर्वनाम। निश्चयवाचक जहाँ पर हमें किसी भी व्यक्ति के वस्तु का निश्चित बोध हो, निश्चय जैसे नाम से ही हमें है ना मीन्स हो रहा है, जिसका निश्चित रूप से हमें बोध हो वह निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। जैसे किसी निश्चित वस्तु या व्यक्ति का बोध कराने वाले सर्वनाम निश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते हैं। इसे संकेतवाचक सर्वनाम भी कहा जाता है। यानी यहाँ पर क्या होता है, जो भी कोई वस्तु है व्यक्ति उसका हमें निश्चित ज्ञान होगा, जैसे ये वही व्यक्ति है, ये वही वस्तु है ना, तो वहाँ निश्चयवाचक सर्वनाम का प्रयोग किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल है, यह मेरा घर है, आप यहाँ पर यह मेरा घर है, यानी इसको निश्चित रूप से कहा गया है कि उसका ही घर है ना, वह उसका घर है, यानी यह उसका, यहाँ पर भी निश्चित रूप से उसको पता है कि उसका ही घर है, यानी कोई भी यहाँ पर डाउटफुल नहीं है, तो कहलाता है निश्चयवाचक सर्वनाम। यहाँ पर भी यह का प्रयोग और वह का प्रयोग हम किसके लिए करते हैं, यह और वह का प्रयोग करते हैं हम एक वचन के लिए, और वे का प्रयोग, ये का प्रयोग, इनका प्रयोग करते हैं हम बहुवचन के लिए। ठीक है, थर्ड नंबर है हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जैसा कि हमने निश्चयवाचक में पढ़ा, जस्ट एकदम बिल्कुल उसके अपोजिट ही होगा। जैसे वहाँ पर हमें वस्तु और व्यक्ति का बोध होता है निश्चित रूप से, लेकिन यहाँ पर हमें उनका बोध निश्चित रूप से नहीं होता है। जैसे जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का बोध न हो उसे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण है कुछ लेते आना। अब यहाँ पर कुछ लेते आना, कुछ क्या है, सर्वनाम है। कुछ लेते आना, कुछ में क्या है, कोई हम वस्तु ना पता है हमारे, हमें ना किसी और वस्तु के बारे में, ना किसी व्यक्ति के बारे में कुछ भी नहीं पता हमें, हम अपने मतलब यूँ कहते हैं अनिश्चित रूप से कुछ कह रहे हैं, कुछ लेते आना ना, तो ये कुछ वर्ड क्या है, यहाँ सर्वनाम शब्द है। कोई आ रहा है तो यहाँ कोई क्या है, कोई सर्वनाम शब्द है यहाँ पर ना। यहाँ पर भी हमें निश्चित रूप से ज्ञान नहीं है कि कोई आ रहा है, अब आने में कोई भी आ सकता है वहाँ पर ना, निश्चित रूप से हमें किसी व्यक्ति वस्तु का ज्ञान नहीं है, तो ये अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाता है। नेक्स्ट है हमारा फोर नंबर संबंधवाचक सर्वनाम। संबंध जैसे आपको मीन से पता चल रहा है, जहाँ पर संबंध प्रकट होता हो, संबंध किसका प्रकट होता है, सर्वनाम जहाँ पर देखो एक सर्वनाम का दूसरे सर्वनाम के साथ, यानी एक आप यूँ कह सकते हो इसको कि एक वाक्य को दूसरे वाक्य के साथ जोड़ने का कार्य करता है या उसका संबंध बनाता है, वो संबंधवाचक सर्वनाम कहलाता है। ठीक है, जैसे एक सर्वनाम का दूसरे सर्वनाम या संज्ञा से संबंध प्रकट करना संबंधवाचक सर्वनाम कहलाता है। आपको इसको इजी रूप में ऐसे भी समझ सकते हो कि जब भी कोई सेंटेंस होगा, उस सेंटेंस, एक सेंटेंस दूसरे सेंटेंस को जुड़ा होगा, दोनों आपस में, उन दोनों में संबंध होगा, वहाँ पर क्या होगा, संबंधवाचक सर्वनाम को। जैसा उदाहरण से आप इसको समझो, जैसा करोगे वैसा भरोगे, यहाँ पे जैसा और वैसा दोनों क्या है, यहाँ पर जैसा और वैसा, ये दोनों के दोनों क्या है, सर्वनाम शब्द है। दोनों के दोनों क्या है, एक दूसरे से क्या है, दोनों संबंध प्रकट कर रहे हैं ना। जो सोता है वह खोता है, यहाँ पर जो सोता है वह खोता है तो जो और वो क्या है? सर्वनाम शब्द है, यानी दोनों एक दूसरे में क्या करें? संबंध प्रकट करें यहाँ पर ना, तो ये कहलाता है संबंधवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट हमारा है प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक, देखो प्रश्न से नाम से हमें पता चल रहा है प्रश्नवाचक, जहाँ पर कोई प्रश्न किया जाता है वहाँ प्रश्नवाचक सर्वनाम शब्दों का प्रयोग किया जाता है। यानी कुछ वाक्य ऐसे होते हैं जहाँ हमें प्रश्न किया जाता है और प्रश्न करने के लिए हमें कुछ सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करना पड़ता है ना। देखो जैसे प्रश्न का बोध कराने वाले सर्वनाम शब्दों को प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे उदाहरण है, कौन आया है, तो यहाँ कौन क्या है? कौन सर्वनाम है यहाँ पर। क्या कर रहे हो, क्या क्या है यहाँ सर्वनाम, यानी ये क्या कर रहे हैं, एक प्रश्न का बोध करा रहे हैं, कुछ प्रश्न कर रहे हैं ना सामने वाले से, वक्ता जो श्रोता से कर रहे हैं ना, कौन आया है, क्या कर रहे हो, तो यहाँ पर जो कौन और क्या है ये प्रश्नवाचक है और इसलिए प्रश्नवाचक सर्वनाम कहलाता है। नेक्स्ट है निजवाचक। निज मीन्स क्या होता है? निज मतलब अपने स्वयं के लिए जब व्यक्ति किसी के लिए बात करता है, अपने स्वयं के लिए, खुद के लिए बात करता है, उसको निज कहते हैं, ठीक है। तो ये है निजवाचक सर्वनाम, यानी जहाँ पर जो भी वक्ता है श्रोता है जो अपने स्वयं के लिए बात करेगा। जिस सर्वनाम में अपने लिए, अपने आप, स्वयं अपने आप शब्दों का प्रयोग किया जाता है उसे निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं अपना कार्य स्वयं करूंगा, यहाँ मैं, मैं कौन है यहाँ पर, है ना, यहाँ पर मैं कौन है, यहाँ पर मैं है, जैसे उत्तम पुरुष जिसको कहते हैं ना, उत्तम पुरुष वो अपने लिए स्वयं के लिए बात कर रहे हैं यहाँ पर, और स्वयं के लिए बात कर रहे हैं ना, इसलिए क्या है, निजवाचक है। स्वयं किसका उदाहरण है? निजवाचक का। यहाँ पर स्वयं। आप अपने लिए कुछ कहेंगे, आप अपने लिए है ना, यहाँ पर आप अपने लिए क्या है वर्ड, ये भी क्या है, निजवाचक उदाहरण, इन्होंने स्वयं के लिए बात कर रहे हैं और जहाँ पर भी स्वयं के लिए बात की जाती है वो कहलाता है निजवाचक सर्वनाम। इस प्रकार हमारे सर्वनाम के छः के छः भेद कंप्लीट हो चुके हैं। इसको आप अच्छे से रीड करना और इसको रीड करने के बाद मैं आपको कुछ सेंटेंस दे रही, कुछ सेंटेंस दे रही हूँ, उन सेंटेंस को आप उनको रीड करने के बाद इनको क्लियर करना, जिससे आपको ईजी रहेगा। उन सेंटेंस में आपको पढ़ना है और पढ़ने के बाद बताना है ये सर्वनाम का कौन सा भेद है। जैसे वे घर जाएंगे, वह आप ही दिल्ली जाएगा, यह मेरी पुस्तक है, क्या आप खाना खाएंगे, जिसकी बिल्ली उसी को म्याऊं। ये कुछ सेंटेंस मैंने आपको दिए हैं, इनको आप पहले सारा सर्वनाम वाला टॉपिक रीड करना, उसके बाद इनको हल करना, जिससे आपका ये टॉपिक क्लियर हो जाएगा। ओके, थैंक यू बच्चों।